देखो, आपको याद है ना कि मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ और कल भी मैंने वो बात बोला था, आज भी मैंने आपको वही बात बोला था और उस पर रिएक्ट भी किया था कि डेटा को हमको समझना है और डेटा आप सबको दिखाई दे रहा है, डेटा आपको भी दिखाई देता है, डेटा उन लोगों को भी दिखाई दे रहा था जिन लोगों ने कॉल बाइंग किया होगा और डेटा उन लोगों को भी दिखाई दे रहा था जिन लोगों ने HDFC bank में बाइंग किया होगा। लेकिन उस डेटा को हमको कैसे समझना है, हम उस डेटा से कैसे बेनिफिट उठा सकते हैं और हम उस बेनिफिट से हमारे क्या लेवल निकल के आते हैं वो सिर्फ हमको पता है और हमको ही उस पर डिसीजन लेना है। अब देखिए आज हुआ क्या, आज आपको दिखाई दे रहा होगा कि भाई निफ्टी में आपको सेलिंग देखने वाला और निफ्टी ऑलमोस्ट ऊपर के लेवल से कितना हमको देखिए यहाँ पे गिरता हुआ दिखाई दिया। अगर मैं इसके देखिए हाई से इस जगह बात करता हूँ तो यहाँ पे हमको दिखाई दिया कि ऑलमोस्ट आपको 240 पॉइंटों की हमको सेलिंग देखने को मिली, ठीक है। और कल के हाई से अगर मैं बात करूँ तो कल के हाई से देखिए इस जगह 350 पॉइंटों की सेलिंग देखने को मिली, यानी इतनी सेलिंग हमको दिखाई दी। अब इतनी सेलिंग हुआ क्यों मार्केट के अंदर? कुछ लोग बोलेंगे कि FIS ने सेलिंग किया था इसलिए सेलिंग आया था। अभी FIS का डेटा भी अपन देख लेते हैं। आज भी देखिए 13 अगस्त को अगर आप देखो तो 2107 करोड़ की बिकवाली की है, लेकिन उसी जगह अगर हम बात करें तो टोटल FIS की सेलिंग कितना था, 27,150 करोड़ के आसपास। लेकिन DIS का डेटा क्या कहता है, 29,217 करोड़ की। अब देखिए यहाँ पे FIS आपके बिकवाली कर रहे हैं लेकिन DIS आपकी खरीदारी कर रहे हैं, उसके बाद भी मार्केट नीचे जा रहा है। और मार्केट में अगर मैं बात करूं तो अभी देखिए यहाँ पे 208 पॉइंटों की हमको सेलिंग के साथ आपका इस जगह क्लोजिंग दिखाई दे रहा है, जो कि 24,140 के पास हमको नेगेटिव क्लोजिंग दिखाई दी। अब नेगेटिव क्लोजिंग क्यों हुई है तो इसमें देखिए एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जिसमें मैंने आपको बताया था HDFC bank. HDFC bank में अगर हम बात करते हैं इस जगह तो 3.5% के आसपास की हमको सेलिंग देखने को मिली, 3.5% की। अब 3.5% की हमको यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली तो HDFC bank एक ऐसा स्टॉक है जो अगर आप देखोगे तो दो इंडेक्स के दिल धड़कते हैं इससे। आपका निफ्टी भी इम्पैक्ट होता है इससे और बैंक निफ्टी भी इम्पैक्ट होता है इससे, क्योंकि इसका वेटेज काफ़ी ज़्यादा है। अगर रिलायंस की मैं बात करूं, HDFC bank की मैं बात करूं तो इनका वेटेज ज़्यादा है। जब भी इन स्टॉकों में कुछ होता है तो वो आपको इंडेक्स में दिखाई देता है। अब ऐसा नहीं है कि होने के बाद मैं आपको यहाँ पे ज्ञान दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप Telegram चैनल पे मैं आपको लेके चलता हूँ। ये हमारा बिल्कुल फ्री Telegram चैनल है।
इस जगह देखिए मॉर्निंग में मैंने आपको अपडेट किया था, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको जो FYERS का डेटा बता दिया था, प्लस मैंने आपको यहाँ पे ये भी बता दिया था कि DIS ने क्या किया है, और मैंने आपको ये भी बता दिया था कि ऑप्शन के अंदर और जो हमारे डाउ जोन है, ठीक है, उसमें किस तरीके की तेज़ी दिखाई दे रही है, निकई में क्या होते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है। इन चीज़ों के बारे में हमने बात किया था। अब साथ ही साथ देखिए जो मैंने देखिए यहाँ पे बताया था, अब यहाँ पे देखिए एक मैंने HDFC bank का देखिए यहाँ पे चार्ट पब्लिश किया था, अगर आपने देखा होगा हमारे Telegram चैनल पे। यहाँ पे देखिए जो सबसे पहले गैप डाउन ओपन हुआ था, इस चीज़ को नोटिस कीजिए, गैप डाउन ओपन हुआ था, ठीक है, यानी गैप डाउन हमको ओपनिंग देखने को मिला था। और उसके बाद एक कैंडल तो आपको देखिए बड़ा देखने को मिला जो कि आपका 9:15 के आसपास का कैंडल था, और जो चार्ट मैंने आपको पब्लिश किया था ये आपका 5 मिनट का चार्ट था, ठीक है। इसको समझ लो, आगे मार्केट में आपको क्या करना है क्या नहीं करना है वो आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा, बस इस चीज़ को समझ लो। उसके बाद उसके बाद जो आपका देखिए आपका नौ बज के बीस मिनट का जो कैंडल था वो इसके आसपास बना। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो उसमें एक और कैंडल बना था जो कि आपका देखिए 9:25 का, और 9:30 वाला जो कैंडल बना था वो 9:30 वाला कैंडल आपका इसके नीचे जाने की कोशिश कर रहा था जो कि आपका 9:15 पे बना था। 9:15 पे जो आपका कैंडल यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा था उसके नीचे जा रहा था, और उसके साथ देखिए बिल्कुल प्राइस एक्शन बनाने के साथ जा रहा था, बिल्कुल प्राइस एक्शन। देखिए यहाँ पे अगर आप प्राइस एक्शन देखो तो पूरा प्राइस एक्शन इसके अंदर बना था। अब यहाँ पे देखिए मैंने लिखा क्या था, आप देखिए बिल्कुल ध्यान से देखिए, बस बातों का खेल है, आप यहाँ पे समझ गए ना। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है HDFC bank सबको ले जाएगा। अब कहाँ ले जाएगा दिखाई दे रहा है। उसके साथ ही साथ देखिए मैंने आपको एक और हिंट दे दिया था कि निफ्टी आपका इस जगह 200 MA के नीचे काम करना चालू हो गया। अब मैंने ऐसा तो लिखा नहीं है ऊपर के नीचे काम करना चालू हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए ये वाला जो लाइन दिखाई दे रहा है तो 200 MA का लाइन था। उसके बाद तो अगर आप देखोगे तो उसके बाद देखिए रुका ही नहीं। और ये हमने बैंक निफ्टी में बात किया था जो कि आपका 50,400 के नीचे बिल्कुल गया, पूरी यहाँ पे मैंने आपको लिख ही दिया था और पूरा मूवमेंट हमको आप देखने को मिला। अगर आपको देखिए Demat Account Open करना है तो आप जाके कर सकते हो, और आपको देखिए बैंक निफ्टी का वीडियो देखना है तो उसको जाके देख लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। ये पूरी कहानी रही। अब ये कहानी के अंदर क्या था इसको समझते हैं। तो इस कहानी के अंदर हमको देखना बोला HDFC जो बैंक है, शेयर है, ठीक है, इसमें देखिए एक आपका इंडेक्स है जिसकी हमेशा देखिए यहाँ पे बात होती है, और ग्लोबल लेवल पे एक इंडेक्स है जो कि देखिए MSCI, ठीक है, ये है। इसका जो वेटेज है वो अगर आप देखो तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 3% के साथ। अब ये वेटेज जो हमको देखने को मिला इसका जो पूरा इम्पैक्ट दिखाई दिया वो मार्केट के अंदर देखने को मिला। और यहाँ पे एक और चीज़ समझने आने वाली है कि अभी तक हम बात कर रहे थे कि जो आपका देखिए एक न्यूज़ आया था ना आपका हिंडनबर्ग का, तो वहाँ पे हम सोच रहे थे कि भाई उसने पुट लेके रखा होगा या उसने FYERS के थ्रू यहाँ पे सेलिंग किया होगा, वो हुआ ही नहीं है। वो क्या हुआ है कि जो आपका इंडेक्स आया उसने सीधे वहाँ पे सेलिंग करके रखा है और उसका पूरा इम्पैक्ट आज हमको देखने को मिला। तो कई ऐसे डेटा होते हैं जो पब्लिक में आपको नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन सिर्फ उसको समझना है और उसको अगर आप समझ लोगे तो फिर आपका काम हो जाता है। अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे एक हमको ट्रेंड लाइन दिखाई दे रहा था, ये वाले ट्रेंड लाइन को जो फॉलो कर रहा था कंटिन्यू, ठीक है। एक दिखाई दे रहा था नीचे की साइड। अब ये ट्रेंड लाइन हमारी कहाँ पे ब्रेक हुआ था, इस वाले लेवल पे। देखिए अब मैं इसको क्या करता हूँ, इसको अपन यहाँ पे लेके आ जाते हैं, ठीक है। अब ये ट्रेंड लाइन आपको कहाँ पे ब्रेक हुई थी, इस वाले लेवल पर, ठीक है, इस जगह, ठीक इस जगह हमारा देखिए ये आप इस जगह आ चुका था। और कल मैंने आपको बोला भी था कि 24,300 वाले प्राइस को आप ध्यान से रख लीजिए, और अगर ये ऊपर की साइड भी ओपन होता है तो ऊपर की साइड हमारा 24,500 वाला लेवल है। अगर ये इसके ऊपर नहीं जाता तो हमको किसी भी तरीके की तेज़ी नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है। और अगर ये इसके नीचे जाता है, इस इस वाले प्राइस के नीचे जाता है जो कि आपका 24,300 का, तो फिर हम इसमें सेलिंग का साइड जा सकते हैं। क्यों जा सकते हैं इसमें समझो। देखिए यहाँ पे जो 5 तारीख वाला लेवल था वो ये लेवल था, ठीक है। फिर हमको 6 तारीख को देखने वाला ये सपोर्ट देखने वाला, फिर 7 तारीख का जो सपोर्ट हमको दिखाई दिया वो हमको प्लस में क्लोजिंग दिखाई दी। फिर 8 तारीख के अगर हम लेवल को बात करें तो 8 तारीख का भी लेवल इसी के आसपास आपका क्लोज हो गया था, ठीक है, यहाँ पे आसपास, ठीक है। फिर यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो दूसरे लेवल के बारे में जो देखने को मिला था 12 तारीख को, 12 तारीख का बहुत इंपॉर्टेंट हमारा लेवल था, क्योंकि 12 तारीख को क्या हुआ था, इसने इस लेवल को देखिए ब्रेक करने की कोशिश कर रहा था और एक हमारे पास न्यूज़ भी था हिंडनबर्ग का, ठीक है। तो उससे पता चल रहा था कि मार्केट सेलिंग कर देगा, लेकिन उसमें हुआ क्या कि ये पूरा रिकवर कर दिया, ठीक है, पूरा रिकवर किया। अब जब रिकवर किया तो यहाँ पे हुआ क्या कि ये वाले जो बायर थे ये प्रॉफिट में आ गए थे, क्योंकि मार्केट आपका टॉप पे जाके बंद हुआ था इसके आसपास, यहाँ पे पूरा कंसोलेट किया था। आपको पूरी कहानी मैंने कल बता भी दी थी। उसके बाद जब ये प्रॉफिट बुकिंग करना चालू किए तो आज के मार्केट में भी ये समझ में आ रहा था लोगों को कि यहाँ पे ये क्या करेगा, सपोर्ट करेगा। लेकिन मैंने तो आपको बता ही दिया था, इस फैमिली में बिल्कुल मत रहना कि ये सपोर्ट लेके इस तरीके से चला जाएगा, ठीक है। अगर इसको जाना होता तो ये इसी जगह से यहाँ से ऐसे लौटे आता, ठीक है, ये यहाँ तक आता ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ, अब आज की देखिए कल आपकी डबल एक्सपायरी है, यानी निफ्टी की भी एक्सपायरी है, बैंक निफ्टी की भी एक्सपायरी है, तो मूव आपको कैप्चर अच्छे देखने को मिलेंगे। अब क्या है पोजीशन में यहाँ पे जो लोग हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर देखिए मैं एक ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ तो अब आपको समझ में आएगा कि लोग अब कहाँ के फंसे हुए हैं। अब ये वाली जो यहाँ तक देखिए, ये पूरा इस पूरे लेवल को ले लेते हैं अपन, ठीक है। अब जो पूरा खेल दिखाई दे रहा है ना इस वाली लाइन का, इसको मैं कलर आपको दिखा देता हूँ।
ठीक है, ये वाली जो लाइन है अब यहाँ पे फंसे हुए हैं, यानी आप ये समझ लीजिए ये जो लोग हैं ये कितना ऐसा लगा सकते हैं, यहाँ तक ऐसा लगा लेंगे आसपास, उससे ज़्यादा थोड़ी, क्योंकि निफ्टी के अंदर तो भाई जिनको 100 पॉइंटों का मूव मिल गया ना या 150 पॉइंटों का, वो तो उसी में घाजा बड़ा लॉस देखने को मिल जाता है, घायल उसी में हो जाते हैं वो, ठीक है। क्योंकि निफ्टी में 100 पॉइंटों का मूव जो भी एक्सपायरी के दिन आने वाला, उनके लिए इतना बड़ा एसएल तो वो लगा ही नहीं सकते, ठीक है। FYERS की बात अलग है, वो तो देखिए इस जगह निफ्टी के अंदर 100 पॉइंट तो छोड़ो, 200 पॉइंट 300 पॉइंट में भी खेल जाते हैं, लेकिन दिक्कत तो वही है ना, अभी तो यहाँ पे ज़्यादातर रिटेल इन्वेस्टर ही ज़्यादा पैसा लगा रहा है इंडिया के अंदर, दिक्कत वही चीज़ है। अब यहाँ पे हमको समझना है कि 24,100 के अगर ये नीचे जाता है तो फिर आपको एक बड़ी सेलिंग फिर से देखने को मिल सकती है, ठीक है, इस लेवल के नीचे, क्योंकि सबसे बड़ा बैंक, ठीक है, प्राइवेट बैंक, सबसे बड़ा bank private bank HDFC, वो आपका कमज़ोर हो रहा है, सबसे दिक्कत वाली बात वही है। और वो भी अगर आप देखो तो वो आपका कितना दिखाई दे रहा है, ऑलमोस्ट आपका 3.5% के आसपास अभी हमारा नीचे बंद हुआ है, ठीक है। अब ये चीज़ें हमारे लिए नेगेटिव है, अगर ये इसके नीचे जाता है तो ऑलमोस्ट ये समझ लीजिए हमको 100 पॉइंटों से लेके 150 पॉइंट, फिर उसके बाद 200 पॉइंटों की और सेलिंग देखने को मिल सकती है। 100 पॉइंट मैंने क्यों बोला और 150 क्यों बोला, क्योंकि इसके बाद हमारा एक नीचे साइकोलॉजी प्राइस आ जाएगा जो कि आपका 24,000 का, ठीक है। फिर हमारा जो 24,000 के लेवल को ब्रेक करेगा फिर तो आप समझ के चलिए 200 पॉइंटों की और सेलिंग हमको देखने को मिल जाएगी। अब सपोर्ट कहाँ पे है, सपोर्ट हमको कैसे मिल सकता है, ठीक है, और मार्केट कहाँ तक नीचे जा सकता है, तो इसको अपन समझते हैं। देखिए अगर मैं सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पे बिल्कुल अगर आप समझ के चलोगे, ठीक है, तो सपोर्ट आपको मिलेगा सीधे इस जगह, जो कि आपको 23,670 का प्राइस दिखाई देता है, 23,670। यानी आप ये समझिए कि अगर ये इस लेवल को निकाल देता है, इस लेवल को नीचे की साइड ब्रेक कर देता है, तो फिर आपका ये ऑलमोस्ट यहाँ तक आ सकता है, क्योंकि ये तो फिर पूरे एसएल चले ही जाएंगे। ये वाला जो लेवल है ये पूरे एसएल चले जाएंगे और फिर ये आपको यहाँ तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है, जो कि आपका 23,670 वाला प्राइस, ठीक है। ऊपर अब हमारा रजिस्टेंस का प्राइस क्या है, तो रजिस्टेंस का प्राइस ऊपर 24,350 से लेके आपका 24,400, ये आपका इंपॉर्टेंट रजिस्टेंस है, ठीक है, ऊपर की साइड। इसके ऊपर निकलेगा जब भी कुछ हो सकता है, वरना हमारा तेज़ी नहीं देखने को मिलेगा। तो ऊपर का रजिस्टेंस भी मैंने आपको बता दिया, जो कि आपका 24,350 से लेके 24,400 के समथिंग हमको देखने को मिल सकता है, ठीक है। अभी थोड़ा नेगेटिव और व्यू है जो कि मैंने आपको बता दिया नीचे की साइड। वीडियो कैसा लगा मुझे बिल्कुल बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका एक एक लाइक मुझे काफ़ी मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए, तो बिल्कुल लाइक कीजिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।